अब हमने परचेज प्रोसेस कम्प्लीटली जान लिया है कैसे काम करता है। अब आपको सेल्स प्रोसेस भी जानने की ज़रूरत होगी, क्योंकि परचेज प्रोसेस सीख के आप क्या करोगे अकेला, सेल्स भी होगा कंपनी में। तो यहाँ पे sales process in trading organisation सीख रहे हैं हम। मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूँ। सबसे पहले आएगा सेल्स ऑर्डर, बाद में आएगा डिलीवरी नोट, बाद में आएगा रिजेक्शन इन सेल्स वाचर और क्रेडिट नोट। और मैं यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैंने सारे शॉर्टकट की अपडेट कर दिए हैं यहाँ पे, जो कि पुराने जब मैंने प्रीव्यू दिखाया था, जब मैं ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन समझा रहा था, तभी मैंने ये शॉर्टकट की पुरानी रखी थी। अभी Tally Prime में वो बदल गई। तो ये शॉर्टकट की आप नोट डाउन कीजिए, ये अपडेट शॉर्टकट की है जो Tally Prime के अंदर होती है, राइट। तो यहाँ पे भी शॉर्टकट की दिए हैं और नीचे भी आपको हर एक वॉचर के एंट्री के टाइम पे भी शॉर्टकट की दी है और मैं एक्सप्लेन भी करने वाला हूँ, डोंट वरी अबाउट इट. तो यहाँ पर सेल्स प्रोसेस की ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में हमें पहला सेल्स ऑर्डर सीखना है, गुड्स ऑर्डर रिसीव्ड। ये पहले मैं प्रोसेस समझा देता हूँ, फिर हम पास करेंगे एंट्री। जब आप अपनी कंपनी में ऑर्डर रिसीव करोगे, टेलीफोन पे ऑर्डर आएगा, आपको कॉल करके बताएगा हमें ये गुड्स चाहिए, तो आपके पास वो गुड्स अवेलेबल होना चाहिए। आप उन्हें क्या करोगे, डिलीवर कर दोगे। देखिए उन पार्टी को डिलीवर करेंगे तो ये नोट सेल्स ऑर्डर के बाद आएगी डिलीवरी नोट, और गुड्स डिलीवर करेंगे तभी ऑफकोर्स हमारे पास जो पार्टी का ऑर्डर आने वाली है वो ऑलरेडी हमारे कस्टमर है, वो क्रेडिट कस्टमर होंगे, क्योंकि वो सन्ड्री डेटर्स, वो सारे कस्टमर जिसको हम यहाँ पर गुड्स डिलीवर करेंगे, सिंपल है, वो सारे कस्टमर जिनको हम गुड्स डिलीवर करेंगे, राइट। अब यहाँ पर गुड्स डिलीवर करने के बाद बिल नहीं भेजेंगे, डिलीवर कर देंगे। जैसे ऑर्डर आएगा वैसे ही हम गुड्स को डिलीवर कर देंगे। वही प्रोसेस जैसे परचेज में थी वैसे ही सेल्स में यहाँ पर ऑर्डर रिसीव्ड करेंगे। अब ऑर्डर आएगा, टेलीफोन ऑर्डर आ सकता है या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज आ सकता है आपको। ऑर्डर ऑर्डर आ गया, वो गुड्स ऑर्डर कर दिए वो पार्टी को। उसके बाद रिजेक्शन इन मतलब पार्टी ने तुरंत रिजेक्ट कर दिए। वही दिन देखा कि भाई रिजेक्ट बिफोर सेंडिंग बिल, आपने बिल भेजा नहीं है, बिल भेजने के पहले उसने गुड्स रिजेक्ट कर दिए। जैसे आपने गुड्स डिलीवर कर दिए वैसे उनको कुछ गुड्स फॉल्टी मिले और वो रिजेक्ट कर दिए, या फिर कुछ गुड्स अलग मिले, फॉल्टी भी मिल सकते हैं या फिर ख़राब भी रहता है।
या फिर आप कुछ और भेज सकते हैं जो कि गलती से चला जाता है तो वो आपको रिटर्न कर देंगे, मतलब रिजेक्ट कर देंगे। आपको बोला यूएसबी माउस, आपने भेज दिया वायरलेस माउस, या फिर आपको बोला गया आईबॉल का माउस और आपने भेज दिया डेल का माउस, तो भूल से ये होता है, तो आपको ये नहीं करना है, नहीं तो वो बोलेंगे आपको व्हाट द हेल, वो लोग बोलेंगे ऐसा। तो आपको यहाँ पर ये समझ में आया होगा कि भाई हमारे पास गुड्स रिटर्न आने वाला है, वो रिजेक्ट होने वाला है, क्योंकि क्वांटिटी गलत भेजेंगे तो वो रिजेक्ट होना ही होना है। उसके बाद सेल्स वॉचर, सेल्स वॉचर जो कि सेल बिल हम यहाँ पर जनरेट करेंगे, सेल बिल के ट्रिक भी हम सीखेंगे अच्छे से। सेल्स बिल कैसे जनरेट होगा, सेल्स वॉचर यही तो है sales voucher. Goods sold credit basis, bill sent, bill भेजेंगे हम उसके बाद, मतलब ये सारे प्रोसेस step by step होंगे। उसके बाद credit note voucher, inventory proper manage करने के लिए सेल्स प्रोसेस ऐसे ही मैनेज किया जाता है। बिल भेजने के बाद भी कुछ गुड्स रिटर्न हो जाते हैं, जब क्रेडिट नोट वॉचर आएगा, इन सभी चीज़ों को हम step by step सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसका प्रैक्टिकल। ऑर्डर क्या है, ऑर्डर लिखा हुआ है, order received of 50 USB mouse of eyeball each of rupees 420 from Vikas training centre. यहाँ पे क्या हो रहा है कि विकास जी से मुझे ऑर्डर आया है कितना का, 50 यूएसबी माउस का, फ्रॉम विकास ट्रेनिंग सेंटर। शायद उनका कंप्यूटर सेंटर है, तो उन्होंने मुझे 50 पीस मुझसे यूएसबी माउस ऑर्डर किए हैं, तो उनको 50 पीस माउस पे क्या करना है, पहले ऑर्डर रिसीव कर लेना है। ऑर्डर रिसीप्ट की एंट्री पास करनी है। बहुत सारे ऑर्डर एक दिन में आपके पास आ सकते हैं, तो इसलिए आपको सेल ऑर्डर ज़रूरी है। सेल ऑर्डर क्यों ज़रूरी है, क्योंकि एक साथ आपको बहुत सारे सेल ऑर्डर आ सकते हैं, तो उस टाइम पे आपके पास रिकॉर्ड रहना चाहिए कि किसका ऑर्डर कौन सा है, विकास ट्रेनिंग सेंटर का कौन सा है या फिर मदन प्राइवेट लिमिटेड का कौन सा है। तो फिलहाल यहाँ पर हम देखेंगे, तो मैं आ जाता हूँ अपने Tally Prime पर। तो Tally Prime पे मैं आ चुका हूँ और आपको यहाँ पे दिख रहा है कि मेरा यहाँ पर ट्रेडिंग कंपनी खुला हुआ है। ट्रेडिंग कंपनी खुलने के बाद मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि यहाँ पे वॉचर्स लिखा हुआ है। आपको आ जाना है वॉचर्स में, और वॉचर्स में आने के बाद इंटर बटन प्रेस करना है। इंटर बटन जैसे ही आप प्रेस करेंगे, आपके सामने में यहाँ पर पेमेंट वॉचर खुल के आया है। आपको खोलना क्या है यहाँ पर, सेल्स ऑर्डर। तो सेल्स ऑर्डर कैसे खुलता है, तो सेल्स ऑर्डर का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल के साथ F8 बटन। जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ कंट्रोल के साथ F8, तो यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि क्या है वो अभी यहाँ पर इनएक्टिव है। तो उसको एक्टिवेट हम कैसे करेंगे, यदि आपको शॉर्टकट की यहाँ पे देखना है तो आप यहाँ पर सेल्स के कॉर्नर पे क्लिक करिए। आपको यहाँ पे दिख रहा है लिखा हुआ है salesorder F8 के नीचे टू आपको लाइन दिख रहा है, दो लाइन दिया हुआ है, तो ये आपका कंट्रोल बन जाता है। तो उसी को कंट्रोल के साथ एफ एट प्रेस करना होता है, जो कि अभी यहाँ पे हाईलाइट नहीं है। तो इसको हाईलाइट करने के लिए, मतलब इसको ऑन करने के लिए आपको कीबोर्ड से एफ टेन बटन प्रेस करना है, जो कि अदर वॉचर्स का शॉर्टकट की है। और उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर दिख रहा है लिखा हुआ है शो इनएक्टिव, आपको शो इनएक्टिव पे आके इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपको नीचे दिख रहा है लिखा हुआ है सेल्स ऑर्डर, आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे लिखा हुआ है सेल्स ऑर्डर। और इस ऑप्शन पे आने के बाद आपको कीबोर्ड से इंटर को हिट करना है। जैसे ही आप कीबोर्ड से इंटर बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने में यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ आ रहा है, you need to activate the sales order voucher type. आपको एक्टिवेट करना है तो आप फिर से इंटर प्रेस करिए, आपका यहाँ पर एक्टिवेट होके खुल जाएगा। तो इस प्रकार से आप सेल्स ऑर्डर को एक्टिवेट करा सकते हैं। यदि आपको कुछ और वॉचर खोलना है, जैसे सेल्स खोलना है, तो एफ एट प्रेस करिए, सेल्स खुल जाएगा। और अभी हम कीबोर्ड से कंट्रोल एफ एट करते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक मेरा सेल्स ऑर्डर खुल के आ चुका है। पार्टी नेम डालना है तो पार्टी नेम मेरा क्या है, विकास ट्रेडिंग सेंटर। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं विकास ट्रेडिंग सेंटर। तो यहाँ पे मेरा बना हुआ नहीं है, कीबोर्ड से अल्ट सी करेंगे और अल्ट सी करने के बाद यहाँ पे मुझे टाइप करना है, तो मैं लिख लेता हूँ विकास ट्रेनिंग सेंटर। लिखने के बाद अंडर में क्या होगा, तो अंडर में मेरा सन्ड्री डेटर्स होगा, क्योंकि ये मेरे कस्टमर हैं जिसको मैं गुड्स सप्लाई करूंगा। उसके बाद यहाँ पे maintain balance bill by bill yes ही रहेगा। बाकी यदि आपको कोई डिटेल डालना है तो आप डाल सकते हैं। अभी हम कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट कराएंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑर्डर डिटेल आता है, यदि आपको ये सब पता है तो आप डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे डिस्पैच डिटेल है, इसको भी आप डाल सकते हैं। अभी हम एक्सेप्ट करा लेंगे, बाकी कोई डिटेल को कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है लिखा हुआ है ऑर्डर नंबर, तो ऑर्डर नंबर आपका वन रहेगा। उसके बाद सेल्स लेजर में क्या रहेगा, तो यहाँ पे मेरा सेल अकाउंट रहेगा, जिसको एक बार मुझे बनाना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ सेल अकाउंट। सेल अकाउंट के अंदर में आपका सेल अकाउंट ही आता है, तो यहाँ पे हम ले लेते हैं। उसके बाद कंट्रोल ए से इसको भी एक्सेप्ट करा लेंगे। नेम ऑफ आइटम, आइटम मेरा क्या है, तो आइटम मेरा यूएसबी माउस है, जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है। इंटर करेंगे, यहाँ पे दिख रहा है डेट, तो डेट मेरा कितना था वहाँ पे पाँच दिसंबर। तो मुझे यहाँ पर डेट तो मैं चेंज नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरा एडुकेशनल वर्जन है। इंटर करेंगे, क्वांटिटी कितना देना है इसको, पचास पीस का ऑर्डर आया तो पचास डाल देते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे, रेट कितना था मेरा चार सौ बीस रुपया, जो हम सेल करेंगे वो चार सौ बीस में हम सेल करेंगे। इंटर करेंगे, यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है, यहाँ पे आपको दिख रहा है अमाउंट आ चुका है। फिर इंटर करेंगे, यदि आपको कोई दूसरा यहाँ पर आइटम को ऐड कराना है तो आप आइटम को यहाँ पे ऐड करा सकते हैं। आपको यहाँ पे दिख रहा है मेरा कर्सर ब्लिंक कर रहा है, तो अभी मुझे नहीं कराना है। इंटर करेंगे, फिर से इंटर करेंगे, तो ये मेरा एक्सेप्ट हो जाएगा। नरेशन लिखने का ऑप्शन आया तो यहाँ पे मुझे नरेशन को टाइप करना है। तो नरेशन हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पे लिख सकते हैं गुड्स ऑर्डर रिसीव्ड। रिसीव्ड लिखने के बाद आपको कीबोर्ड से इंटर बटन प्रेस करना है। इंटर बटन प्रेस करने के बाद आपके पास यहाँ पर एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा, आपको एक्सेप्ट पर इंटर करना है। तो ये आपका salesorder बन गया। यदि आपको देखना है तो आप कीबोर्ड से क्या करिए, पेज अप बटन प्रेस करिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस प्रकार से। तो अभी तो ये मेरा हो चुका है। मैं फिर से एक और बिल यहाँ पे बनाता हूँ, तो पेज अप करेंगे और पेज डाउन से आपका बैक होगा। तो फिर से हम क्या करेंगे, उसी आदमी को सामान बेचेंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं विकास, उसके बाद इंटर करेंगे, कुछ नहीं करना है इधर पे, कंट्रोल ए कर लेंगे। उसके बाद टू नंबर आ चुका है, सेल अकाउंट रहेगा, सामान मेरा वही रहेगा जो कि यूएसबी माउस था, उस समय 50 था और इस समय हम यहाँ पर 30। उसके बाद इंटर करेंगे, रेट मेरा उतना ही रहेगा 420। उसके बाद इंटर करेंगे, फिर से इंटर करेंगे, ड्यू ऑन आ रहा है, इसको कुछ नहीं करना है, फिर से इंटर करना है, फिर से इंटर करना है। आपको यहाँ पे नरेशन लिखने का ऑप्शन आता है, तो यदि आपको फिर से नरेशन टाइप करना है तो आप कर सकते हैं। पर यहाँ पे मैं अभी क्या करूँगा, एक ट्रिक यूज करूँगा, जो ट्रिक है मेरा कंट्रोल आर। यदि आप कंट्रोल आर कीबोर्ड से प्रेस करेंगे तो आपका रिसेंट जो भी नरेशन होगा यहाँ पे ऑटोमेटिक टाइप हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मेरा ऑटोमेटिक वही नरेशन यहाँ पे टाइप हो चुका है। तो इस प्रकार से हम नरेशन को टाइप कराते हैं। कीबोर्ड से शॉर्टकट की प्रेस करना है कंट्रोल आर, याद रखिए कंट्रोल आर। उसके बाद इंटर करेंगे, बाकी कहीं कुछ नहीं करना है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर salesorder को तैयार कर सकते हैं। तो आप लोगों ने सीखा कैसे हम लोग salesorder की एंट्री को पास करते हैं। अब पास तो हो गया, यहाँ पे एंट्री हो गई, बट मुझे जो ऑर्डर मैं यहाँ पे रिसीव किया हूँ उसे देखना है। तो देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक आएंगे और बैक आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है स्टॉक समरी। स्टॉक समरी में यदि हम आके इंटर करते हैं तो यहाँ पे मुझे कुछ नहीं दिखेगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है 84 का 84 ही है और यहाँ पे कुछ चेंज नहीं आया है। बट मैं यहाँ से बैक आता हूँ और बैक आने के बाद मैं आ जाऊँगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, और डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है लिखा हुआ है inventory बुक्स। आपको inventory बुक्स पे आके इंटर करना है। उसके बाद आपको नीचे दिखेगा लिखा हुआ है salesorder बुक। आपको salesorder बुक पे इंटर करना है। जैसे ही आप इंटर करेंगे आपके सामने में यहाँ पे अप्रैल महीने का दो बिल दिख रहा है जो कि अभी हम यहाँ पे पास किए, तो यहाँ से आप एक बार में देख सकते हैं। यदि आपको डिटेल में देखना है कैसे हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे तो कीबोर्ड से प्रेस करिए अल्ट के साथ F1 बटन। जैसे ही आप अल्ट के साथ F1 बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा है कि उसका सेल्स अकाउंट का यहाँ पे डिटेल में दिखेगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो आपको ये समझ में आया होगा कि salesorder कैसे करना है। तो थैंक यू।